देश को तो पूरा भरोसा है कि हमारा मुद्दा विकास ही है। देश की जनता में कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन जो लोग कभी नहीं चाहते थे ऐसी सरकार बने, जो लोग कभी नहीं चाहते थे कि पिछली वाली सरकार जाए, उनकी परेशानियां चल रही हैं। तो विकास का मुद्दा ही हमारा मुद्दा है, विकास का मुद्दा ही हमारा मुद्दा रहेगा। और दे और ये कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं, ये मेरा कन्विक्शन है कि देश में अगर गरीबी से मुक्ति चाहिए तो विकास करना पड़ेगा, देश के गरीबों को एम्पावर करना पड़ेगा। जहां तक कुछ घटनाओं का सवाल है, ये निंदनीय है। किसी भी सभ्य समाज को ऐसी घटनाएं शोभा नहीं देती हैं। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि लॉ एंड ऑर्डर ये राज्य का विषय होता है। हम सिलेक्टिव चीज़ों को उछाल करके Modi के गले मढ़ने का षड्यंत्र कर रहे हैं। ऐसा करने वालों का क्या हेतु सिद्ध होगा ये तो मैं नहीं जानता हूं, लेकिन इससे देश का नुकसान होता है। ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए। अगर आंकड़ों से देखें, चाहे कम्युनल वायलेंस हो, कौमी हुल्लड़, दलित भाई बहनों पर हुए अत्याचार हो, आदिवासियों पर हुए अत्याचार हो, पिछली सरकार की तुलना में आंकड़े बताते हैं कि इस सरकार के समय ऐसी घटनाएं काफी मात्रा में कम हुई है। लेकिन मुद्दा ये नहीं है कि आपकी सरकार में क्या हुआ और मेरी सरकार में क्या हुआ। मुद्दा ये है कि समाज के नाते हमें शोभा नहीं देता है। हजारों साल का हमारा पुराना समाज, जिसमें कुछ विकृतियां आई हैं, हमें समझदारी से इन विकृतियों से अपने समाजों को बाहर निकालना होगा। ये सामाजिक समस्या है, उसकी जड़ें बहुत पुरानी है। अगर हम राजनीति करते जाएंगे ऐसे सामाजिक प्रश्नों पर, तो उन समाजों का भी अहित करते हैं जिनके साथ सदियों से अन्याय हुआ है। और इसलिए कहीं पर भी कोई भी घटना घटे, आज देश में आदिवासी एमपी, आदिवासी एमएलए, दलित एमपी, दलित एमएलए, भारतीय जनता पार्टी की संख्या बहुत बड़ी मात्रा में है। और जब से मैंने बाबा साहब आम्बेडकर की 125वीं जयंती मनाई, जब यूएनओ में बाबा साहब आम्बेडकर की जयंती मनाई गई, दुनिया के 102 देशों में बाबा साहब आम्बेडकर की जयंती मनाई गई, पार्लियामेंट में दो दिन लगातार बाबा साहब आम्बेडकर के कार्यों पर, जीवन पर चर्चाएँ हुई, तो कई लोगों को लगा अरे ये Modi तो बाबा साहब आम्बेडकर का भक्त है, तो उनको परेशानी होने लगी। जब हमने बाबा साहब आम्बेडकर के जीवन के साथ जुड़े हुए पांच तीर्थ जो हमारी सरकारों ने, चाहे मऊ में बाबा साहब का जन्मस्थान हो, चाहे ना-, नागपुर में, चाहे मुंबई में इंदू मिल की जमीन पर उनका स्मारक बनाने की बात हो, चाहे दिल्ली में जहां उन्होंने निवास किया ऐसे दो स्थानों पर भव्य स्मारक बनाने का काम हो, चाहे लंदन में बाबा साहब आम्बेडकर जहां रहे थे उस मकान को स्मारक के रूप में कन्वर्ट करने का काम हो, एक प्रकार से हमने पंच तीर्थ का निर्माण किया और इस सरकार ने किया। तो जो लोग अपने आप को कुछ विशेष वर्गों के ठेकेदार मान करके देश में तनाव पैदा करना चाहते हैं, उनको ये गुजारा नहीं हुआ कि Modi तो एकदम से दलितवादी है, Modi तो आदिवासियों के पीछे पागल है। मैं हूं, मैं इस देश के दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित आदिवासी महिलाएं, इनके कल्याण के लिए प्रतिबद्ध हूं। जिनकी राजनीति में आड़े आ रहा है वो संकट पैदा कर रहे हैं और इसलिए अनाप शनाप आरोप लगा रहे हैं। जिन्होंने देश को जातिवाद के जहर पिला पिला करके देश को तबाह कर दिया है, इन्होंने सामाजिक समस्याओं को राजनीतिक रंग देना बंद करना चाहिए। हम सब ने एक दायित्व से आगे बढ़ना चाहिए। और मैं समाज को भी कहना चाहूंगा, क्या सभ्य समाज को इस प्रकार की घटनाएं शोभा देती है क्या? मैंने लाल किले पर से कहा था बलात्कार की घटनाओं का, मैंने कहा मां बाप जरा अपने बेटों को तो पूछे को कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बेटियों को तो हम पूछ रहे हैं। हमारे समाज में ये बदलाव के लिए अब जैसे स्वच्छता का मसला है, मैंने देखा है कि मीडिया ने सकारात्मक माहौल बनाया है, मीडिया कंट्रीब्यूट कर रहा है। क्या सामाजिक एकता में भी मीडिया कंट्रीब्यूट कर सकता है? और मुझे लगता है कर सकता है। हमारी अपेक्षा है, आग्रह भी है, और जितनी चिंता मुझे देश की और समाज की है उतनी मीडिया वालों को भी है। तो हम सब मिल करके, और मैं राजनेताओं को भी कहूंगा और मेरी पार्टी के राजनेताओं को भी कहूंगा, अनाप शनाप बयानबाजी, किसी भी व्यक्ति के लिए, किसी भी समाज के लिए कुछ भी बोल देना, मीडिया वाले तो आएंगे आपके पास, वो डंडा लेके खड़ा हो जाएगा क्योंकि उसको तो टीआरपी करनी है, लेकिन आपको देश को जवाब देना है। और इसलिए सार्वजनिक जीवन में जीने वाले, चाहे हम सामाजिक कार्यकर्ता हो, राजनीतिक कार्यकर्ता हो, हम किसी समाज विशेष का प्रतिनिधित्व करते हो, तो भी देश की एकता, समाज की एकता, समाज जीवन की समरसता, इसमें किसी भी हालत में उदासीनता नहीं बरतनी चाहिए। हमें अधिक सतर्क रहना चाहिए। जब कभी हमें शरीर पर छोटा सा घाव लगता है तो एक कागज भी अगर उसको हाथ छूता है तो दर्द होता है। हजारों साल की इन बुराइयों के कारण हमारे घाव इतने गहरे हैं, उसमें एक छोटी सी भी घटना हम कर देंगे तो उसकी पीड़ा कितनी होगी इसका हमको अंदाज नहीं है। और इसलिए घटना छोटी है कि बड़ी है उसका महत्व नहीं है, घटना होनी ही नहीं चाहिए इसका महत्व है। इस सरकार में ज्यादा हुआ कि इस सरकार में कम हुआ, इसके आधार पर निर्णय नहीं होने चाहिए। हम सभी का दायित्व है, हम सबने मिलकर के समाज की एकता को भी बल देना होगा।
Modi जी, आपकी नज़र में।